हेलो दोस्तों वेल्कम टो मैं चैनल आई होप कि आप सब बढ़ी होंगे तो जैसा कि आपको पुता है कि कली सीए जो लीटिकर डिक्लियर हुआ है जो भी मैं सेशन में एक्जाम में दें तो पहले तो जिनका एक्जाम पास हुआ है इस अटेम्ट में तो उनको मैं बहुत बह सब्सक्राइब चाहिए तो अब मैं दिखाता हो मैं आपको किस टॉपिप में बात कर रहा हूँ ठीक है तो यह आपको इस्कीन पर दिख रहोगा यह हमारे इंस्टिट का गाइडलाइन्स फोर प्रोवाइडिंग फाइनिस एसिस्टेंस अब देखते हैं इसका अब्जेक् सब्सक्राइब चैलेट को करना करना चाहते हैं इसके लिए इंसेंटिव आप सबको दिया गया है तो इंसेंटिव दिया गया है अब इसमें क्या क्या चैलेख रहा है और हमको किस टाइम पर क्या benefit मिलेगा तो देखते हैं आगे क्या क्या लिखा हुआ है देखिए इस में न इसको दो category में डिवाइड किया हुए category 1 and category 2 जैसा कि आप देख पा रहे होंगे category 1 is for economically backward residence and category 2 is for academically bad residence मतलब यहां पर जैसा कि आपको पता है यहां पर economically backward residence के लिए तो यहां कुछ ने कुछ income limit आपको दिया होगा ठीक है कि आपका income इतने से कम होना अच्छी तब आप इसमें fall करेंगे बड़ यहां पर ऐसा कुछ नहीं है तो no income limit आपके income कितनी भी उससे कोई फरक नी बड़ता बट आपको बागी condition इसमें फुल्फिल करना है अब देखते हैं क्या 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 condition दिया गया है कि आपके minimum 65% marks होने च्छी इन क्लास 12 क्लास 12 में तो minimum सब के 80% marks तो असानी से आई जाते हैं तो I think 65 का condition तो हर कोई फुल्फिल कर रहा होगा मतलब mostly बच्चे करी रहे होंगे 90 to 95 बच्चे इसको फुल्फिल कर रहे होंगे बट अगर आप इसमें नहीं फॉल्फिल कर रहे है तो आपको second option दिया गया है कि अगर आपका 12 में 65 नहीं है बट आपका बैचले डिया नहीं जब आपने गयुशन क रहेंगे तो आपको इन दो में से कोई एक फुल्फिल करना है ठीक है then इसका second condition है जैसे कि अने बताया इसमें कुछ आपको income limit देखना को मिलेगा तो यहां second condition वो ही है कि आपका annual income जो है from all sources of the student on his own अभी तो आपका कुछ income नहीं होगा अगर आप कुछ job अगरा अभी साथ में नहीं कर रहें तो आपका income plus आपके parents का income and sports तो अभी आपका नहीं होगा तो आपके parents का income और अगर आपके आपके parents नहीं है तो जो भी आपका legal guardian होगा उसका income तो यह total income जो है should not exceed rupees 3 lakh आपका जो annual income होगा वो 3 lakh से कम होना चाहिए ठीक है तब भी आप इसमें fall करेंगे तो basically आपको दो condition fulfill करना है एक आपका यह हो गया and second यह हो गया अब देखते है category 2 में क्या बात कर रहे है category 2 में जा इसमें no income limit है तो आपको इसमें सिर्फ one condition fulfill करना है वो condition क्या है देखिए student seeking financial grant assistance to have obtained minimum 85% marks आपको 12 में minimum 85% marks और minimum 70 marks in bachelor degree इन दो में से अगर आप कुछ भी fulfill करते हैं तो आप इसमें fall कर जाएंगे ठीक है अब इसके नीचे आते है इसमें क्या लिखाव है the income limit has been revised from rupees 1 lakh to 3 lakh actually जब मैंने इसके लिए apply किया था मैंने apply किया था 2018 में तब यह limit था 1 lakh अभी इसको extend कर दिया है to rupees 3 lakh ठीक है और यह इसमें बोल रहे है कि there would be there would not be any income limit ठीक है यह तो मनें बात कर लिया नहीं इसका third condition क्या कह रहे है कि आपको income certificate देना है ठीक है अगर अगर आप बोलने कि आपका income 3 lakh से कम है तो आपके उसके अगेंस में कुछ document दिखाना प्रेगाना है कि मेरा income इतना कम है तो आपको इसके लिए income certificate देना है और वो भी में होगे या category 2 में होगे अब देखते हैं इसका benefit क्या क्या है benefits अंडर category 1 eligible user ends अंडर the guidelines अब इसके salary refund नहीं था full amount of CSWAT CSWAT का जो भी आपने registration fee पेक क्या होगा वो आपको पूरा refund मिल जाएगा ठीक है तो अभी जैसे मैं आपको बनाता हूं इसका registration fee यह आपको पता है कि CS में तीन stage होते हैं CSWAT then CS Educative then CS Final CS Final करीज़े यह CS Professional यह तीन stage होते हैं तो इसमें आपको कहां पर क्या benefit मिलेगा यहां बोला है कि CSWAT का आपका registration fee is refund हो जाएगा मतलब मतलब कि आपको पहले payment करना है जब आप register करते हो तो उस time पर payment करना है बट जब आप exam clear कर लोगे तो वह आपको refund मिल जाएगा यहां देखो लिखा होगा after they pass the exam जब आप exam निकाल लोगे तो आपको यह पैसा refund कर दे जाएगा यह वैसे amount measured नहीं है only 1000 है बट यह आपको refund मिल जाएगा अगर आप condition fulfill करते हो तो then second point बोल रहा है for direct admission on the basis of graduation applicable CSWAT exemption fees is also refundable जैसा आपको पता है कि आप CS आपको प्रेट कर सकते हैं अगर आपने graduation किया हुआ है या तो आपने आपने final level clear किया हुआ है या CMA का final level clear किया हुआ है तो आप आपको directly entry मिल जाएगा CS एजगुटी में बट उसके लिए आपको CS का यह आपको exemption fee पे करना होता है exemption fee आपका होता है फान सचार रुपे refund कर दे जाएगा तो इसमें हम लिखते हैं साथ में CS executive क्या है exemption fees अगर आप directly entry करते हो from graduation तो आपको यह PC refund कर दे जाएगा यह आपका है 5000 रुपे exemption fee ठीक है then next आते है there would be further refund to the registration fee pre-exam test fee paid by them for the registration education to executive program जो आपका second level है तो आपका बता है कि आपको CS executive के exam में बैठने से पहले आपको वहां पर pre-exam test देना होता है आप पहले इसमें इसको पहले आपको pass करना परेगा तब ही आप exam में बैठ सकते हैं जो आपका CS executive का exam होता है तो इसका fees भी आपको refund कर देंगे इसका fees आपको मैं बता दूँ तो CS executive का registration fees है something around 10,500 and आपका second क्या बोल रहे है pre-exam test fee pre-exam fee आपका है 1000 तो यह भी आपको refund कर देंगे बैट इसमें आपको क्या करना है if executive program if they have taken registration in executive program within the अब यह cut-off date क्या है जैसा कि अभी मैंने आपको पहले बीडियो में बताया कि जिनका exam अभी मैं session में निकला है तो उनको 31st मैं उनका last year 31st मैं तक उनको CS executive में कुद को enroll करना है तब ही आप यह benefit ले पाएंगे 31st माई अब मैं आपको दिखाता हूँ यह cut-off date कहां दिया गया है नीचे अगर आप आएंगे तो cut-off date आपको मिल जाएगा यह रहा आपको पता है कि CSOET के साल में four times exam होते है एक आपका जैन में होता है दैन माई में जैन जुलाइ और नॉमबर तो अगर आप जैन वाले सेशन में एक्जाम के लिए करते हैं तो आपको 31st जैन तक माई में आपको 31st मही जुलाइ में आपका 31st जुलाइ नॉमबर में 30th नॉमबर तो जैसा कि मैंने अभी बताया कि अगर आपने मही में एक्जाम के लिए तो आपको 31st मही तक एंडोल करना है CS attribute में अगर आप अपना पैसा different जाते हैं तो आगे लेखते हैं आगे के लिखा हुए यह हो गया अब आप यह यह देखे कि जो यहां लिखा हुआ है ना जो जो यह category 1 में लिखा हुआ है वही सेम चीज आपको category 2 में देखने के मिलेगा अलब कुछ भी चेंज लिए सेम कॉपिपेश्ट है तो मैं आपको अगर category 1 समझा रहा हुआ हूँ तो category 2 में भी सेम अप्लाए होगा ठीक है आ देन नेक्स यह दे वुड और इंडर एक्जाम लेशन स्वी पेड़ वाइद फोर एजूटी प्रोग्राम हां तो जो आपने एक्जाम फी पेड़ किया है एक्जूटी में एक्जाम में बैठने के लिए इफ यह पास देंब पास इन फिर्स अटेंप्ट अगर आपने यह दो किया कर लिया है तो आपको एक्जाम फीस का भी रिफट्ट मिल जाएगा अब यह फर्स अटेंप्ट से क्या मतलब है अगर मालों मेरा जो अट्री अटेंप्ट डियू था वो था जून 23 में जून तेस्ट में मेरा exam था ड्यू बट मैंने exam दिया December 23 में तो क्या मैं आपको refund मिलेगा? मतलब मैंने December 23 में exam दिया और मैं pass भी हो गया तो क्या मैं आपको refund मिलेगा? आपको refund नहीं मिलेगा क्योंकि यह आपको क्या गोल ला है फर्स एटेंप्ट इन फर्स अवैलेवल उपरचुनिटी जब आप जून तेस में एक्जाम दे सकते थे तो आपने इसको मिस्क्यूं किया आपने इसमें क्यों डिसंबर तेस में आपने एक्जाम दियां तो इसलिए आपको रिफ़ंट नहीं मिलेगा आपका जो भी पहला अ एक्जाम फीस भी आपको रिफेंट मिल जाएगा एक्जाम फीस अगर मैं बात करो इसमें जैसा पता है कि एंड फर्स अवेलेवल ऑपर्टी मतलब जो आपका पहला अटेंप द्यू था उसमें आपने एक्जाम को किलियर कर लिया है वुट फर्दर रिफंडेट दा रिश्टेशन फी पेड बाइद फो रिश्टेशन फी पेड वाइद फो रिश्टेशन फी अब देखे क्या बूल तो यहां पर भी आपको रिश्टेशन फी रिफंड मिल जाएगा यह कुछ रिश्टेशन फी है आपका बाराईजार सम्थिंग है तो यह आपको रिफंड मिल जाएगा ठीक है आगे क्या बोल रहा है इप टेकन एड्मिशन फो प्रोफेशनल प्रोग्राम विदिन कॉट करते हैं तो आपको रिफंड मिल जाए आगे क्या बोल रहा है यहां प्रोफेशनल प्रोग्राम को निकाल लिया इसका इसमें तीन ग्रूप्स हैं तो तीन ग्रूप्स का ठीक है अभी जो मैंने एक्जाम दिये तो उसमें में कोई इतना तीन रूप्स लगा था तो यह भी आपको रिफंड कर देंगे तो देखो यह आपको इन्सुट कितना अच्छा मौका दे रहा है कि आप आपको कुछ भी खर्चा निकरना अगर आप यह सब कुछ फुल्फिल करें सब्सक्राइब करेंगे तो आपको आपको सब्सक्राइब करेंगे तो आपको सिक्स मंत के अंदर जिस मंत में आपने एक्जाम पास किया है उसके जैसे आप जो मौई से यहां पर जो अपका बनेगा नॉमबर तो आपको थीस नॉमबर से पहले अपलाई करने शिक्स मंत के अंदर अगर आप अपना फिस रिपन्ट चाहते हैं तो यह बोला है कि अगर आपका शिक्स मंत के बाद आपिकेस की पार तो वह इंटरटेंगा ऐस सबी मद रहे हैं तो इसका लाज येट अब 1 अगर आप प्राइख के लिए यह को耶श्द मेर चारे है यह के है 31st jan similarly अगर आप December के लिए जा रहे हैं तो आपका लाज देट है 31st May for all the modules और अगर single group के लिए जा रहे हैं तो आपका लाज देट है 31st July तो यही आपको दिखा हुआ है sorry 30th June नी ठीक तो है 31st July तो यही इसमें देट आपको दिया गया है तो यह एक वर आप देख लेना अब document क्या required है document आपको चीए 12th का मास्कीट क्योंकि आपको जो यह मिल रहा है incentive यह आपको 12th के मास्क के बेसे मिल रहा है तो 12th का मास्कीट चीए आपको जो जो category 1 में fall करते हैं क्योंकि जो category 2 में आएंगे उनके लिए तो income में कुछ limit ही नहीं तो यह only for category 1 उनके लिए यह जो साही document है यह आपको attested by a guested officer और member of ICS है यानि कोई भी CS होगा उससे करवान है आपको प्रिंस्पल आप स्कूल और कॉलेज आ जाएगा या फिर कोई आपके गौर्वर्मेंट ऑफिसर से जो आपके नोन में तो आप उनसे भी करा सकते हैं यह आगे कुछ नहीं बोला है यह आपका basically application form है इसमें आपको apply करना है अब देखिए यह आपको apply कैसे करना है आ आपको यह मतलब यह form फिल करके जो भी मैंने भी डॉक्मेंट आपको बताया कि त्यांत का सॉरी त्यांत का मार्क सीट और अगर आपका income limit में फॉल करते हैं तो आपका income certificate इनके साथ आपको यह यहाँ पर courier करना है यह जो address आपको given है तो यह सशावी documents आपको यहाँ पर courier इसमें आपको फिल करना है कि आपको कौन से लेवल के लिए जाते हैं यहाँ पर आपको इस अकॉंट में आपको यहाँ यहाँ पर चीच के तो वहाँ पर जाकर आपको यह सब करवाना पर एगा कि मैंने जो भी यह इन्फर्मेशन फर्निश की है वह बिल्कुल सही है तो यहां भी देकर मांग रहा है बैंक का स्टेंप और सिमिनेचर ऑफ दा ओफिस्यल तो यह बैंक जा कि आपको सर्टिफाइट करवाना है इसको बाकी तो और कुछ नहीं है वह इसे बोल रहा है और यह होगी आपका सेकंड फर्म जो की है फोर अकेडमिकली बाटुजेंट्स तो यह भी और सिमिरल फर्म है कि इसमें नीचे आते हैं तो आपको दिखरोगा यह एकली जो भी हमने ऊपर बात कियो उसमें आपको फीस का रिफंट मिलेगा मतलब आपको पहले फीस का मतलब है लिजकांट अबको फीस जब आप पेइमेंट रहते तो उस टेंप यह आपको दिखरोगा जाते हैं तो आपको इसना का दिखरोगा जाते हैं तो आपको 50% को फिलेगा यानि आपको 500 पर प्यक्रणने आसे भीOTHER, 50%, तो है यहता है, सी अपर 50 डिखित्वी दे बावां। 10 आपर्फिर कॉड़ा पड़ात। कहीं पे 50, 50 फैंट डिखत्वीन्यकु एप्रप्ड करणे में यह थिर्प्रवाइ 14 तकहीं से 50 टेस्थमाइं यह 37 कहीं से उ साथ करें में SEC, जिसमें फॉल कर रहे हैं तो आपको यहां पर इतना डिस्वांट मिल रहागा then concession in fee for registration to the executive and professional program इसमें भी आपको दिख रहागा SCST then physically handicapped and then returned from the northeastern state तो इसमें आप देखना जहां भी आप फॉल कर रहे हैं तो आपको इतना benefit मिलेगा then concession in examination fees यहां पर आपको exam fee में concession मिलेगा यहां भी आपको सेम दिख रहागा category SCST then physical handicap तो बस यह है इस video में आप मेरे को इतना ही update करना था बाकि यहां यह करशार बच्चों को इसके वारे मालूम नहीं है क्योंकि मेरे भी कुछ दोस्त हैं जो CS pursue कर रहे हैं तो उनको इसके वारे में कुछ भी मालूम नहीं था तो मैंने उनको बताया तो फिर उन्होंने भी इसमें refund claim किया और मेरा तो यह था कि मैंने इस course में कुछ भी खर्च नहीं किया मतलब मैंने जितना भी fees का payment किया था वो सब का सब मेरे को refund मिल गया क्योंकि मैं सबी कंडिशन को फुल करता गया तो बस यह है अगर आप फुद ही CS कर रहे हैं तो फिर तो आपके लिए बढ़ी हैं आपको information मिल गया अगर आप CS नहीं कर रहे हैं अगर आपके known में कोई है तो आप यह वीडियो उनके साथ share किए ताकि उनको इसमें कुछ में कुछ benefit मिल पाए बाकी मिलते हैं फिर नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू